डिम्पी ने की बदतमीजी की सारी हदें पार। एहसान फरामोशी अगर कोई सीखना चाहे तो डिम्पी से सीखे, vanraj से सीखे, बा से सीखे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Hungry Spirits में। Hungry Spirits देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंजू शर्मा दिल से स्वागत करती हूँ। आज की कड़ी देखने के बाद एक बहुत ही कॉमिक सी चीज मुझे समझ में आई कि ये जो डिम्पी, vanraj और बा आपस में बात कर रहे थे, ऐसा लग रहा था कि बड़े एहसान फरामोशों की एक बड़ी मीटिंग चल रही है, जिसमें हर कोई अपने तरीके से, यानी कि vanraj डिम्पी पे, बा डिम्पी पे और डिम्पी उन दोनों पे इल्जाम लगा रहे हैं, मगर है सारे के सारे एहसान फरामोश। सही कहा केंजल ने, जो केंजल ने बातें कही डिम्पी को बिल्कुल सही थी दोस्तों। और बाद में जो हमने देखा उसके ऊपर चर्चा तो बनती है, क्योंकि समर की जो समस्या है उसका कोई समाधान नहीं हुआ, सिर्फ एक दूसरों को तानों और बाकी सब बातों से नवाजा गया। चलिए चर्चा करते हैं। पहले वही निवेदन, जिन्होंने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया कर लीजिए, साथ में दोस्तों बेल आइकॉन दबाइएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। डिम्पी ने खुद अपने हाथों से दोस्तों अपने रिश्ते का गला घोंटा है। एहसान फरामोशी तो डिम्पी ने की, मगर जब डिम्पी ये बात बोलती है कि मेरा कन्यादान अनुज सर करेंगे, उस बात में दम है। अगर उसी बात को लेके डिम्पी प्यार से ये बात समझाती तो समझ जाते लोग, मगर डिम्पी को तो पहले गिनाना है कि आप लोग कैसे अनु मैडम को माफ कर सकते हो, कैसे अनुज सर के ऊपर आप ऐसी बातें कर सकते हो, अनु मैडम ने ये किया वो किया, जबकि जो अनुज ने नहीं किया वो अनुपमा ने किया। अगर हम फ्लैशबैक में जाएं तो अनुज सबसे पहले नहीं आए थे डिम्पी की सपोर्ट के लिए। अनुपमा ने वो सारा कांड होने के बाद अनुपमा ने डिम्पी को सबसे ज्यादा सपोर्ट किया था और अनुज उसके पीछे थे। सबसे ज्यादा अनुज नहीं बल्कि अनुपमा डिम्पी की सपोर्ट में थी। बाहर जाना, बाहर धरने देने, सब जो केंजल ने कहा सही कहा, वो सब अनुपमा ने किया। अनुज अपनी छोटी का ध्यान रख रहे थे। अगर अब डिम्पी कहती है कि अनुपमा मैडम ने छोटी का ध्यान नहीं रखा, तो अपने आप को क्यों नहीं उसमें शामिल करती है कि मेरे जब धरने चल रहे थे तब भी तो छोटी का ध्यान अनुज सर रख रहे थे, मैं भी तो उसी लिस्ट में शामिल हूं जिसमें इन सबको मैं बोल रही हूं। मगर नहीं दोस्तों, ये डिम्पी, vanraj और बा जैसे लोग जो होते हैं ना, इतने स्वार्थी होते हैं कि इनको अपना ही स्वार्थ जो है सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण लगता है। इसलिए आज जो डिम्पी बोल रही थी वो सच में डिजर्व नहीं करती है समर की वाइफ बनना, क्योंकि समर जो कह रहा है वो देख के कह रहा है कि हर्ट हुई है मेरी माँ, और हर्ट हुई है, गलत किया है अनुज ने, इसमें कोई दो राय नहीं है, अनुज खुद मानता है मैंने गलत किया।
मगर यहाँ पे डिम्पी तो मानने को तैयार नहीं है, डिम्पी तो कुछ और ही चल रही है। और साथ में दोस्तों जो कुछ भी vanraj और बा कह रहे हैं कि पैसे वापस कर दो, आज पैसे आ गए तो पैसे वापस कर दो, तो पैसे वापस करने से क्या एहसान खत्म हो जाएगा? और डिम्पी किस हक से अनुज के एहसानों को गिना रही है, ये भी समझ में नहीं आया कि उसका एक एक एहसान ये तो अनुज भी कभी नहीं करेगा जो डिम्पी कर रही है। तो ये पूरा का पूरा सीक्वेंस देखिए, एक ही चीज समझ में आती है और सवाल आता है दिमाग में कि आखिर डिम्पी अनुज का सपोर्ट क्यों कर रही है? क्या कोई लालच है डिम्पी के दिल में? क्या है डिम्पी के दिल में? क्योंकि जितना अनुपमा और अनुज में से अनुपमा ने डिम्पी के लिए किया है, अनुज ने तो किया ही नहीं है। तो क्या है डिम्पी के दिमाग में? क्योंकि जिस तरह डिम्पी बदतमीजियां कर रही है, घर में आते ही कलेश शुरू कर देती है, बोलना शुरू कर देती है, किसी का लिहाज नहीं करती है, तो ये डिम्पी को तो बा क्या कोई भी अपने घर की बहू नहीं बनाना चाहेगा। तो काव्या का भी सही था दोस्तों, काव्या ने आके अपनी बातें कही, वो भी हम बात करेंगे दूसरे किसी वीडियो में। मगर अभी डिम्पी के बारे में मेरा जो सवाल है उसके ऊपर जरूर आप भी गौर कीजिएगा और बताइएगा कि डिम्पी आखिर अनुज की इतनी सपोर्ट क्यों कर रही है। एक कारण तो डिम्पी ने बोला है कि मेरा कन्यादान करेंगे, मगर सिर्फ यही कारण तो नहीं हो सकता, क्योंकि अगर डिम्पी देखे तो सबसे ज्यादा सपोर्ट तो उसको अनुपमा ने ही किया है। तो देखते हैं दोस्तों कि इस सवाल का जवाब मिलता है या नहीं मिलता है। Keep watching Hungry Spirits channel. Thank you so much.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.